हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? गाइस आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने किसी भी एम आई, रेडमी, पोको के स्मार्टफोन में अपने app lock को कैसे खोल सकते हैं। गाइस कई बार क्या होता है कि आप अपने ऐप को लॉक लगाकर भूल जाते हैं या आपको नहीं पता चलता, तो उसको आप कैसे पता कर सकते हैं या उसको कैसे खोल सकते हैं। गाइस आपने करना है कि video को पूरा देखना है और एक भी स्टेप मिस नहीं करना है। और हाँ गाइस, यदि आपने मेरे channel को subscribe नहीं किया है तो मेरे channel को subscribe कर लीजिएगा ताकि आपको ऐसी videos की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए गाइस video को शुरू करते हैं। गाइस मैं आपको अंत में कुछ बातें बताऊंगा जो आपके लिए बहुत ज़रूरी होगी जानने। तो गाइस सबसे पहले आपने क्या करना है कि जब भी आपने अपने मोबाइल में app lock का पता करना है कि आप आपके मोबाइल में जो ऐप्स हैं उसका लो लॉक क्या लगा हुआ है, तो उसके लिए आपने क्या करना है कि सबसे पहले अपनी मोबाइल की सेटिंग में जाना है। गाइस सेटिंग में जाने के बाद गाइस यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर सर्च करने का। यहाँ पर गाइस ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर सर्च सेटिंग का। यहाँ पर गाइस आपने टाइप करना है app lock. ये देखिए गाइस यहाँ पर ऑप्शन आ गया है app lock का। तो गाइस यहाँ पर आपने क्लिक कर देना है। कैसे देखिए गाइस यहाँ पर गाइस मैंने password लगाया हुआ था और मैं मुझे उसके बारे में नहीं पता है वो क्या लगाया हुआ था, मैं भूल चुका हूँ उसके बारे में। तो गाइस यहाँ पर गाइस आपको नीचे ऑप्शन मिलता है forgot password. यदि आप password भूल चुके तो उसका उसको आप रिकवर कर सकते हैं। गाइस यहाँ पर आपने क्या करना है कि गाइस अगर आपको यह सेटिंग लंबी लग रही है तो आपने करना है कि बैक जा बैक आना है। यहाँ पर गाइस सेट सिक्योरिटी का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और गाइस नीचे आना है स्क्रॉल करके। यहाँ पर गाइस आपको ये देखिए ऑप्शन मिलेगा app lock का, आप यहाँ से जाकर भी उस सेटिंग में जा सकते हैं। ये ये देखिए गाइस वही app lock आ, आ चुका है। यहाँ पर गाइस आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा forgot password. तो गाइस यहाँ पर आपने करना है कि इस पर क्लिक करना है। गाइस यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये देखिए गाइस आपको ये पूछेगा कि आपने जो आप, आपका आपके मोबाइल का Mi account है उसका password डालना है। यदि गाइस आपको Mi account का password नहीं पता है या आपको ये नहीं पता है कि Mi account होता क्या है, तो गाइस इसके लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन में video का लिंक दे दूंगा, उसमें आपको पूरा प्रोसेस बताया हुआ है कि Mi account का password कैसे पता करते हैं और कैसे रिकवर करते हैं। तो गाइस यहाँ पर गाइस यदि आपको Mi account का password पता है तो गाइस यहाँ पर आपने password फिलअप कर देना है, गाइस ओके पर कर देना है क्लिक। तो इससे इससे क्या होगा कि आप एक नया pattern लगा सकते हैं और आपका जो पुराना pattern था वो हट जाएगा। तो गाइस ये थी video. और हाँ गाइस गाइस यदि आप गाइस hard reset करते हैं, गाइस hard reset मतलब कि यदि आपका फ़ोन हैंग हो रहा है, स्लो चल रहा है, तो गाइस उस समय भी गाइस आपको बाईपास अनलॉकिंग के लिए एम आई अकाउंट का पासवर्ड पता होना चाहिए। तो उसके लिए भी गाइस आपके लिए यह वीडियो देखना बहुत ही ज़रूरी है, जो कि मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। गाइस यदि आपको यह नहीं पता है कि डिस्क्रिप्शन क्या होता है वीडियो का, तो गाइस यहाँ पर गाइस साइड में एरो बना होता है, ये जो इस पर आपने क्लिक दबाकर डिस्क्रिप्शन में चला जाना है।
तो गाइस इसके जरिए गाइस आप app lock को खोल सकते हैं। और हाँ गाइस, यदि आप गाइस स्क्रीन का पासवर्ड आप भूल चुके हैं, जैसे गाइस जो ऑन करके स्क्रीन का पासवर्ड ये मांगता है फ़ोन गाइस, उसके लिए गाइस आपको hard reset करना पड़ेगा। तो गाइस hard reset के भी मैं वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसको भी देख जाकर देख सकते हैं, ताकि आपको किसी भी प्रॉब्लम में आप ना फंसें। तो गाइस ये थी वीडियो। तो गाइस कैसी लगी वीडियो comment में बताना, और ऐसी videos को देखने के लिए हमारे channel को subscribe कर लेना। Thank you.